14 जुलाई को chandrayaan 3 ने रफ्तार पकड़ते हुए किस तरीके से अपनी ऑर्बिट में गोल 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 घूमते हुए किस तरीके से चांद की ऑर्बिट को पकड़ा। और यकीनन दोस्तों मैं आपको बताऊं कि जब ये अर्थ की ऑर्बिट से सीधा चांद की ऑर्बिट में जब इसको पहुंचाया जा रहा था तो इसकी स्पीड 1 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की थी। दोस्तों ये स्पीड बहुत होती है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से एलियंस की घटनाएं वहां देखने को मिली हैं। क्या अमेरिका हमसे कुछ छुपा रहा है? लूना 25 जो रशिया का मिशन है उसमें क्या एलियन के लिए वो शिप भेजी गई है? रशिया का जो लूना 25 मिशन है क्या वो यान एलियंस के लिए भेजा गया है? दोस्तों ये बात क्लियर है कि हमारे पृथ्वी से जो यान भेजा जाता है, चांद की दूरी 3,84,400 किलोमीटर की है, लेकिन जो मिशन होते हैं वो हमेशा हमसे फैक्चुअल डेटा को छुपा लेते हैं। दुनिया भर की एजेंसी जो भी स्पेस मिशन होते हैं वो हमेशा से ही एलियंस के लिए ही होते आए हैं। दोस्तों moon के क्रेटर के अंदर यूएफओ भी देखा गया है, ऐसा दावा किया जा चुका है अमेरिकी एजेंसी नासा के तरफ से, लेकिन इसकी कोई भी पुख्ता जानकारी अभी तक नहीं आई है। कहा यह भी जाता है दोस्तों कि 11,000 किलोमीटर में बसी है एलियंस की बस्ती। गड्ढे में आकृति भी मौजूद है। इंसानी बस्ती होने का दावा वहाँ किया जाता है कि वहाँ पे इंसानों को भी किसी तरह बसाया जाएगा। बता दें कि चांद का टेम्परेचर, जो चांद का वातावरण है, वो दिन में जितना गर्म होता है रात में उतना ही सर्द होता है। दोस्तों दिन का टेम्परेचर 155 से 56 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। आपको बता दें कि 100 डिग्री सेल्सियस वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है। आप समझ सकते हैं 156 और 55 डिग्री सेल्सियस में क्या हाल होगा इंसान का। तो दोस्तों मुद्दे की बात यहाँ पे यह है कि पृथ्वी की तरह चांद पे भी सारी संभावनाएं तलाश कर रही हैं सारी एजेंसियां, इसीलिए सारे मिशन हो रहे हैं। दावा ये किया जाता है हर मिशन में सामना हुआ है एलियंस का। दोस्तों नासा पे हमेशा से आरोप लगते आए हैं फैक्ट्स को छुपाने के। अपोलो मिशन अंतरिक्ष यात्रियों ने हज़ारों फुटेज खींचे हैं जो कि नासा के पास है, वो कभी भी फैक्ट को रिवील नहीं करता है। क्यों 48 साल बाद तक कोई चांद पे नहीं गया? स्पेस तो अनंत है दोस्तों। डार्क साइड जो कही जाती है moon की, उस पर आज तक किसी भी देश ने सॉफ्ट lainding नहीं की है दोस्तों। तो भारत एक ऐसा देश बनने वाला है जो डार्क साइड पे, जहां बहुत बड़े बड़े क्रेटर्स बने हुए हैं, वहां पे lainding करेगा। लेकिन हमारा जो देश भारत है वो अब इस मिशन को पहली बार जो गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में पहला देश ना बन पाएगा, क्योंकि लूना 25 22 अगस्त से पहले पहुंच जाएगा, जो कि रशिया का स्पेसक्राफ्ट है। दोस्तों बता दें आपको कि चंद्रयान को 22 अगस्त को लैंड करना था, 14 जुलाई का ये मिशन था, लेकिन डायरेक्टली हमारा जो chandrayaan 3 मिशन था वो डायरेक्ट moon पर नहीं गया था। ऑर्बिट के चक्कर काटते काटते वो चांद की ऑर्बिट में प्रोपल्शन मॉड्यूल के द्वारा भेजा गया था दोस्त। लेकिन रशिया का जो यान है दोस्तों वो डायरेक्टली 3,84,400 किलोमीटर सीधे moon की तरफ बढ़ रहा है और सबसे पहला मुकाम रशिया हासिल करेगा। तो क्या दोस्तों ISRO उस इंजन को चालू कर देगा, जिससे कि 2 दिन पहले बता दें कि अभी भारत का जो यान है वो moon के ज़्यादा करीब है, 1000 किलोमीटर की दूरी पे है। अभी रशिया का लूना 25 वहाँ तक नहीं पहुँचा है। अगर भारत चाहे तो उसे पहले पहुंचा सकता है, लेकिन भारत ऐसा नहीं करेगा, उसमें बहुत ईंधन की ज़रूरत होती है। पूरे के पूरे प्रोजेक्ट में 400 करोड़ का खर्च आया है, वहीं लूना 25 में 1400 करोड़ लगे हैं। दोस्तों भारत एक बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश है, इतने ज़्यादा पैसे उसके पास नहीं है कि वो पूरा का पूरा moon मिशन में वो इन्वेस्ट कर दे, लेकिन फिर भी हम लोगों ने बहुत सक्सेसफुल मिशन किए हैं। चांद की डार्क साइड के बारे में अगर आपको मैं बताऊं तो 1972 मिशन के अपोलो मिशन के बाद अमेरिका ने कोई मिशन नहीं किया। आखिर क्या कारण है कि अमेरिका ने इस मिशन को 72 के बाद किया ही नहीं? क्या वहाँ पे उन्हें कोई एलियन दिखा? क्या 1976 के बाद रशिया ने भी कोई मिशन नहीं किया? 14 जुलाई को हमने भेजा, हम इंसान नहीं भेजते दोस्तों, इस वजह से क्योंकि हमारा बजट हमेशा से कम रहता है। दोस्तों ये बात सच है कि चांद पे हमेशा से जो मिशन होते आए हैं उसमें एलियंस का दावा किया जाता है। आप जो फुटेज देख रहे हैं, आप ये जो फुटेज अभी देख रहे हैं उस पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो आकृति दिख रही है। देखिए ये फैक्चुअल डेटा नहीं होते हैं जो भी हमारे पास ISRO के वेबसाइट से मिलते हैं या नासा की जो वेबसाइट से मिलते हैं। नासा कभी भी हमें कुछ नहीं बताता है। आपको एरिया 51 का राज भी मैंने आपको बताया था, इससे पहले के सारे वीडियोज़ देखिए। और एलियंस की घटना जो घटती है चांद पर, कई बार UFO देखने की घटना सामने आती है, कई लोग रिकॉर्ड और दर्ज करते हैं इस चीज़ों को। आप क्या समझते हैं, आपकी क्या राय है, आप ज़रूर कमेंट करें। और हमारे चैनल को उससे सबसे पहले आप सब्सक्राइब करें लाल कलर का बटन दबा के, ताकि ऐसी लेटेस्ट फैक्चुअल न्यूज़ आपको सबसे तेज़ सबसे पहले मिल सके। खासतौर से चांद की जो मैं आपको फैक्ट बताता हूँ, अपडेट रखता हूँ, उसकी न्यूज़ आपको मिल सके। तो दोस्तों ये मेरा 14वां वीडियो है चांद पे। आप लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, कॉमेंट करें। जय हिंद, वंदे मातरम।